हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel new Indian era पर। तो अभी मैं आप लोग को बताने वाला हूँ कि सीईटी का फॉर्म कैसे आप लोग मोबाइल फ़ोन से भर सकते हो। एग्जैक्टली लाइन टू लाइन सब कुछ आपको यहाँ पे बताऊंगा मैं, कंप्लीटली मोबाइल फ़ोन से आप कैसे भर पाओगे। जिन बच्चों ने पहले रजिस्ट्रेशन किया ही नहीं था वो कैसे अपना नया रजिस्ट्रेशन करेंगे, जिन बच्चों का रजिस्ट्रेशन हो गया था लेकिन प्रिंट नहीं निकाला था वो कैसे प्रिंट निकाल लेंगे अपना, जिन बच्चों का एप्लीकेशन आईडी वगैरह कुछ नहीं वो सब कुछ कैसे क्या करोगे, सब कुछ यहाँ पे बताऊँगा। जो बच्चे सीबीएसई बोर्ड से हैं, आईसीएसई बोर्ड से हैं या किसी और बोर्ड से हैं, वो बच्चे अगर महाराष्ट्र बोर्ड में पढ़ना चाहते हैं इलेवेंथ और ट्वेल्थ, तो वो बच्चे भी कैसे अपना यहाँ पे सीईटी के लिए फॉर्म भरेंगे उनके लिए भी बताऊँगा। ठीक है, अगर आप एसएससी बोर्ड से हो, class 10th में हो, तो आप लोग के लिए तो बताऊँगा ही। तो तीन बजे से आज एप्लीकेशन चालू हो गया है। बहुत से लोगों को मैंने देखा यार मोबाइल फ़ोन से किसी ने बताया ही नहीं है। और साइबर कैफ़े में आप लोग जाते हो तो तीन सौ रुपये, चार सौ रुपये, पाँच सौ रुपये मांग लेते हो लोग, जस्ट बिकॉज कि आपको नॉलेज नहीं होता और आपको उल्लू बना के आपसे पैसे लूट लेते हैं। तो अगर आपके मोबाइल फ़ोन में सिर्फ इंटरनेट है तो आप लोग फॉर्म आराम से भर सकते हो और आपको पीडीएफ फॉर्म में मिल जाएगा। और पाँच रुपये का जाके आप लोग प्रिंट निकलवा लेना और पाँच सौ रुपये जो रहेंगे उसको किसी को डोनेट कर देना, जिससे कि किसी की लाइफ बच जाएगी और किसी को खाना खिला देना। ओके, चलिए शुरू करते हैं आज की इस प्यारे से अपने इस फॉर्म फिलअप वाले वीडियो को देखने की शुरुआत। तो सबसे पहले आपको अपने क्रोम ब्राउज़र में जाना है। देखो आप यहाँ पे देख सकते हो ये क्रोम ब्राउज़र है। यहाँ पे आप जैसे ही जाओगे फटाफट इंटरनेट अपना चालू कर लेना। आपका वेबसाइट बहुत ही बढ़िया तरीके से चलेगा, कोई टेंशन की बात बिल्कुल भी नहीं लेनी है। वेबसाइट बढ़िया एकदम महाराष्ट्र बोर्ड ने इस बार कर दिया है। तो आप यहाँ पे जाएंगे, आपको डालना है C E T dot eleventh, ठीक है, ये देखो आगे अपने आप C E T dot eleventh डालोगे तो C E T dot eleventh admission dot O R G dot in पहले से आ जाएगा। यहाँ पे आप क्लिक करोगे, इंटर मारोगे, वेबसाइट के अंदर घुस जाओ पहले। जैसे आप यहाँ पे वेबसाइट के भाई सामने आ जाओगे, पहले देखो आप आपके सामने बढ़िया प्यारा सा वेबसाइट खुल गया है, देख सकते हो आप लोग अच्छे से। ओके, आपको यहाँ पे देखो कुछ इंस्ट्रक्शंस दिया हुआ है, इनको आप अच्छे से पढ़ लो। यहाँ पे सिर्फ ये दिया हुआ है कि एसएससी बोर्ड के बच्चे ही छब्बीस तारीख से एडमिशन का फॉर्म भर सकते हैं। अगर आप सीबीएसई या किसी और बोर्ड से हो तो आपके लिए अट्ठाईस तारीख से आना पड़ेगा। आप इधर मुंह कभी दिखाओगे, अट्ठाईस तारीख को दिखाओगे, जो सीबीएसई आईसीएसई बोर्ड वाले हो। अगर आपको महाराष्ट्र बोर्ड में पढ़ना है तो अट्ठाईस तारीख को आना। सेम तरीके से आपको भी फॉर्म भरना है जैसे मैं यहाँ पे बता रहा हूँ। अगर आप एसएससी बोर्ड से थे, दसवीं अभी पास हुए हो, छब्बीस तारीख से आज से आपका फॉर्म चालू हो गया है। अब देखो भाई, आपको एक बात बता दूँ, जो न्यू कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन है ये उन बच्चों के लिए ये वाला ऑप्शन दिया है जिन बच्चों ने अब तक बिल्कुल फॉर्म भरा ही नहीं है, मतलब कुछ भी किया ही नहीं था, बेचारे कर ही नहीं पाए थे। अब दूसरी इंपॉर्टेंट बात, जो ये फॉरगेट रजिस्ट्रेशन आईडी है ये उन बच्चों के लिए है जिन बच्चों ने फॉर्म तो भर दिया था लेकिन प्रिंट नहीं निकाला। लेकिन आपको एक राज की बात बताता हूँ, किसी को बताना मत आप लोग। <laughs> ये फॉरगेट आईडी में क्लिक करोगे ना और न्यू रजिस्ट्रेशन में क्लिक करोगे, एक ही बात होने वाली है। <laughs> मैंने क्लिक करके देखा है, मुझे मालूम है, तो अंदर यही होने वाला है। चाहे न्यू रजिस्ट्रेशन में चले जाओ चाहे फॉरगेट आईडी में चले जाओ, बात एक ही है, वही मम्मी का नाम और अपना आ, क्या बोलते हैं सीट नंबर, यही डालना है। बट जिस बच्चे ने और इसके पहले सबमिट कर दिया था, तो जिस बच्चे ने सबमिट कर दिया तो ये यहाँ पे क्या कर रहा है? <laughs> जिस बच्चे ने सबमिट कर दिया उसको सबमिट नहीं करना है, ठीक है। जिसने प्रिंट निकाल लिया था, सबमिट करने के बाद प्रिंट निकाल लिया था, उसको कुछ नहीं करना है। उसको यहाँ पे उसका एप्लीकेशन आईडी और मोबाइल नंबर सब मिल गया है उसको। अगर उसको कुछ ऐसे ही उसको चाहिए कि नहीं मेरे को फिर भी कुछ करने का है, तो अधिक फधिक अपने प्रिंट में जाओ भाई और एप्लीकेशन आईडी और यहाँ से मोबाइल नंबर डालो, लॉगिन मारो और देख लो आपका सब डेटा वगैरह सही करेक्ट है कि नहीं, वो कर सकते हो। एडिट भी कर सकते हो जाके, ठीक है। उसी में आप एडिट करके फॉर्म फिल फिर से कर दोगे, सब कुछ फिर से सही सही हो जाएगा, ठीक है। बट यहाँ पे आप किसके लिए बताऊंगा, जिसका सबमिट हो गया है और प्रिंट नहीं निकाल पाया बेचारे ने, या जिसने अब तक सबमिट ही नहीं किया है, तो आपको कुछ करना नहीं है, सीधे से आना है न्यू कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन में। यहाँ पे क्लिक करोगे घच्चे से, जैसे क्लिक करोगे आपके सामने बढ़िया देखो ये सब ऑप्शन आ जाएगा। अच्छा एक और तरीका बताता हूँ, ऐसा दिख रहा है ना आपके मोबाइल में बढ़िया, आप इसको ऐसा भी कर सकते हो, ये तीन डॉट में जाओ और यहाँ पे डेस्कटॉप साइट दिया, यहाँ भाई क्लिक करो, ऐसा आ जाएगा, कंप्यूटर जैसा आपका ये बन जाएगा पूरा। अब इसमें क्या करने का, यहाँ पे देखो, यहाँ पे सीट नंबर डालो, यहाँ पे सीट नंबर डालोगे, सीट नंबर डाल दिया फट से। अब उसके बाद क्या करोगे, यहाँ पे मम्मी का नाम डालोगे, ये मम्मी का नाम डाल दिया यहाँ पे फट्टे से मैंने, और दोनों का नाम डालने के बाद क्या करोगे, यहाँ पे प्रोसीड कर दोगे। प्रोसीड करोगे तो आपको देखो यहाँ पे आपका रजिस्ट्रेशन आईडी मिल जाएगा। अब यहाँ पे लिखा हुआ है कि आपका रजिस्ट्रेशन आईडी ऑलरेडी क्रिएटेड है, और अगर क्रिएट नहीं भी रहता ना तो भी आप लोग यहाँ पे क्या कर सकते हो, आके क्रिएट कर सकते हो वापस से, कोई फर्क नहीं पड़ता। क्रिएटेड है तो दिखा देगा क्रिएटेड है, उसमें क्या बड़ी बात है, कौन सा बड़ा मंत्र फूकने का है। अगर क्रिएटेड है आपकी आईडी तो दिखा देगा क्रिएटेड है, न्यू रजिस्ट्रेशन में क्लिक करो, क्रिएटेड है तो बता देगा क्रिएटेड है, और क्या कौन सी बड़ी बात है उसमें। और नहीं क्रिएटेड होगा तो क्रिएट कर देगा, ज़्यादा सोचने का नहीं, सीधा न्यू रजिस्ट्रेशन में क्लिक करने का, फॉरगेट ब्रिगेड आईडी में नहीं जाने का, उधर जाओगे तो वही काम होने वाला है। <laughs> अब एक काम ध्यान देना, ये जो यहाँ लिखा है ना आईडी, ये एक्स ए इलेवन जो भी यहाँ पे आपको आया है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद रख लो, क्योंकि ये आपकी एप्लीकेशन नंबर है, ये हर जगह काम आने वाला है। इसको ऐसा यहाँ पे आओ, ये पूरा एक्स आई जो भी यहाँ पे लिखा है इसको आपको पूरा का पूरा कॉपी कर लेना है। ओके कर दो। ओके करने के बाद आपको करना क्या है, यहाँ पे जरा ध्यान दो अच्छे से, I have read all the information, दुनियादारी, इसको अच्छे से पढ़ लो, और ये पढ़ने के बाद आगे प्रोसीड करो। यहाँ पे प्रोसीड पे क्लिक कर दो भाई। प्रोसीड पे क्लिक कर दिया तो आपके सामने देखो वही आधा डेटा पहले से फील्ड आपको मिल जाएगा बढ़िया सा, ठीक है, और कुछ डेटा आपको यहाँ पे फिल करना पड़ेगा, ठीक है, कुछ डेटा पहले से ही फील्ड मिलेगा, ठीक है। अब देखो फिल क्या करना है आपको, यहाँ पे आ जाओ, ईमेल उमेल आईडी नहीं डालोगे तो भी चलता है, कोई फर्क नहीं पड़ता। आप यहाँ पे आ जाओ पहले फटाक से, ये देखो ये जगह पे आ जाओ, यहीं से आपको भरना शुरू करना है। मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन कौन से मीडियम से थे, तो मैं जिसका फॉर्म भर रहा हूँ भाई डेमो के लिए, डेमो है कुछ ऐसे मत समझना, तो यहाँ पे सेमी इंग्लिश में डाल दूंगा, ये मैंने सेमी इंग्लिश डाल दिया। फिर इसके बाद medium of social science subject, तो सेमी इंग्लिश में उसमें मतलब आपका हिस्ट्री और ज्योग्राफी किस मीडियम में था, हिंदी इंग्लिश, इंग्लिश में तो रहेगा तो इंग्लिश मीडियम हो जाएगा ना, मराठी में किस में, तो मराठी में था तो मराठी कर दिया। अगर आपका इंग्लिश मीडियम रहता तो, तो आप यहाँ पे इंग्लिश डालते, तो फिर आपका हिस्ट्री ज्योग्राफी भी इंग्लिश में ही रहता, ठीक है। समझ रहे हैं मैं क्या बोल रहा हूँ, इस बात को ध्यान देना। दूसरा, आप सेंट्रल डिस्ट्रिक्ट में आ जाओ, आप कहाँ से हो, तो मैं ऐसे ही अकोला डाल देता हूँ, ठीक है, मैंने यहाँ पे अकोला डाल दिया, चलो ठीक है। अब उसके बाद और अगर मान लो आपको और डालना है एग्जामिनेशन सेंटर, तो यहाँ पे जो भी तालुका या वार्ड आप डालोगे ना, वहीं पे आपका सेंटर आएगा, आपके एरिया का। यहाँ पे देखो, जैसे आप यहाँ पे एग्जामिनेशन सेंटर डालोगे ना यहाँ पे, तभी ये वाला ऑप्शन चालू होगा। फिर यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपके सामने देखो इतने सारे ऑप्शन आ जाएंगे। यहाँ पे मैं अकोला ही डाल देता हूँ। इस तरीके से डालने के बाद सेव एंड नेक्स्ट में क्लिक करना है। देखो यहाँ लिखा है ना सेव एंड नेक्स्ट, यही क्लिक कर देना है। सेव एंड नेक्स्ट में क्लिक करोगे, ये खच्चे से क्लिक कर दिया भाई और ये आगे निकल गए। ये यहाँ पे सब आप पढ़ लो कि आपकी सारी इन्फॉर्मेशन करेक्ट है कि नहीं है, इसको प्रिंट करना है आपको, यही है आपका application form. यहाँ सब क्लिक कर लो, कैटेगरी ओपन है, सीट नंबर, दुनियादारी सब कुछ क्लिक कर लो और यहाँ डिक्लेयर करो कि I have hereby declare and understand that ऊपर नीचे की जो भी जानकारी लिखी है सब हमारी सही जानकारी है और हम होशो हवासों में अपनी जानकारियाँ भर रहे हैं। <laughs> और भरने के बाद कंफर्म कर दो application form. Application form confirm करोगे तो यहाँ पे देखो लिखा हुआ है कि आप इसके बाद एबल नहीं रहोगे मॉडिफाई करने के लिए या चेंज करने के लिए। आपको अगर अपीयर करना है cet में तो इसको ओके करना पड़ेगा। आपको क्या करना पड़ेगा, ओके करना पड़ेगा। इस बात को आपको अच्छे से यहाँ पे ध्यान देना है। तो इसके बाद जो भी यहाँ पे आप कर दोगे उसके बाद दोबारा आप कभी मॉडिफाई नहीं कर पाओगे, कुछ भी नहीं कर पाओगे। मैं सीधी सी बात आपको एकदम कह देता हूँ, ठीक है। इस बात को आपको एकदम अच्छे से ध्यान में रखना है, जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ओके, चलो तो मैंने ओके कर दिया है, आपको यहाँ पे आपका सक्सेसफुली सब कुछ हो चुका है। अब देखो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो भाई, इसका स्क्रीनशॉट ले लो और प्रिंट पे क्लिक करोगे तो प्रिंट करके आप पीडीएफ के फॉर्म में इसे सेव कर सकते हो। देखो ये आपके सामने ऐसे आ जाएगा, देखो ये पूरा यही है, पहले भी तो यही आया था। अब इसको ना आप ऐसे पीडीएफ के फॉर्मेट में इसको कहीं भी सेव कर सकते हो, ठीक है। तो मैं इसको ऐसे ही कहीं पर भी आ, सेव कर लेता हूँ। चलो ये सेव हो गया। तो आप भी इसको बढ़िया तरीके से मस्त एकदम सेव कर लोगे और आपका काम खत्म, आपका एप्लीकेशन भर जाएगा कंप्लीट। समझ गया मैं क्या बोला अभी आपको पूरा? तो भाई धमाका मचा दो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, जाओ बढ़िया धमाका मचा दो और सभी फ्रेंड्स में शेयर करना, स्कूल के सारे ग्रुप में शेयर कर दो और हर जगह शेयर कर दो। जिस बच्चे का प्रिंट नहीं निकला तो वही प्रिंट यहाँ से निकाल सकता है, ठीक है। और जिसका ऑलरेडी रजिस्टर्ड है तो आपका MOBILE नंबर और एप्लीकेशन नंबर डाल के आप रजिस्टर वापस से कर सकते हो, न्यू रजिस्ट्रेशन भी कर सकते हो, सब कुछ पहले से कर सकते हो भाई, कोई टेंशन की बात नहीं है, ठीक है। इस बात को आपको ध्यान रखना है। तो आपका एप्लीकेशन इस तरीके से भर देना है।
और यस बस दैट्स इट, ख़त्म कहानी, डन डन। और जिसके पास रजिस्ट्रेशन आईडी नहीं रही होगी वो अपना फॉरगेट पासवर्ड से जाके कर सकते हो, कोई टेंशन की बात नहीं, ठीक है, मस्त एकदम मज़े गया, ठीक है। तो इसको हर जगह शेयर करो बढ़िया से, और बस और कुछ नहीं, मज़े करो। इस वीडियो को शेयर भी कर दो यार, और क्या <laughs> समझ नहीं आ रहा है क्या क्या बोलना है मेरे को। <laughs> ठीक है, चलो ठीक है, बाय बाय, टेक केयर, अच्छे से रहो, मज़े से रहो, खुश रहो, याद रहे, आबाद रहे, बढ़िया। तो मेरा नाम था प्रशांत, आप देख रहे थे न्यू इंडियन एरा। लाइक कर दो वीडियो को, शेयर कर दो वीडियो को, कमेंट करके बताओ कैसा लगा। Bye bye, take care.